हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आनंद सिंह। स्वागत है आपके अपने चैनल Azamgarh Love Birds में। आज का टॉपिक है खरगोश के एक दिन के बच्चे की देखभाल कैसे करें। यदि वीडियो अच्छी लगे तो please like, subscribe and share ज़रूर करें। वैसे तो खरगोश ज़मीन के अंदर बिल बनाकर रहना पसंद करते हैं, लेकिन जब हम उनको अपने घरों में रखते हैं तो उनके लिए ज़मीन के जगह लकड़ी या जाली का पिंजरा बनाना होता है। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, एक दिन के बच्चे हैं। आज ही मेरे मादा खरगोश ने सुबह बच्चे दिए। मादा खरगोश मेरी ये है, देखने में बहुत सुंदर है। जब मादा खरगोश बच्चे देने वाली होती है तो उसके बच्चे देने के चार से पाँच दिन पहले नेक्स्ट बॉक्स ज़रूर रख देना चाहिए। यदि डेट का पता न हो कि मादा खरगोश किस डेट को बच्चे देने वाली हो तो उसके पिंजरे में प्रचुर मात्रा में घास और सूखी घास रख देना चाहिए, क्योंकि मादा खरगोश बच्चे देने के पहले अपना नेस्ट उसी घास से बनाती है और वो अपने बालों को नोच कर बच्चों को उसी में छिपा देती है। जब मादा खरगोश बच्चे देती है तो वो स्वयं उसको चाट कर साफ करती है। यदि बच्चों की सफाई ठीक प्रकार से न हो तो स्वच्छ रुई की सहायता से सफाई खुद कर देनी चाहिए। यदि मादा खरगोश के नेस्ट में घास की कमी हो तो बच्चों को उठाकर गर्म कपड़ों में या स्वच्छ रुई में रख देना चाहिए ताकि उनको हवा न लगे और वो बीमार न हो। मादा खरगोश लगभग सुबह के समय बच्चे देती है और यह प्रक्रिया 25 से 30 मिनट में पूरी हो जाती है। बच्चे होने के बाद उनकी आंखें बंद रहती हैं तथा उनके शरीर पर बाल नहीं होता है। बच्चे मादा खरगोश के गंध से ही दूध पीते हैं। मादा खरगोश सुबह शाम दूध पिलाती है तथा तीन से चार मिनट में दूध पूरा पिला देती है। जो बच्चे दूध नहीं पीते हैं या नहीं पिए हुए होते हैं उनको मादा खरगोश के थन में मुंह लगाकर दूध पिला देना चाहिए। बच्चों को पंद्रह दिन बाद घास देना शुरू कर देना चाहिए। एक बात का अवश्य ध्यान दें कि मादा खरगोश जब प्रेग्नेंट होती है तो उसे नर खरगोश से अलग कर देना चाहिए, नहीं तो बच्चे होने के तुरंत बाद मादा खरगोश से मीटिंग हो जाती है और जो बच्चे होते हैं उनको कुछ दिन तक सही दूध मिलता है, पर धीरे-धीरे दूध में खट्टापन होने लगता है, जिससे बच्चे कमज़ोर हो जाते हैं। नर खरगोश के अलग होने से मादा खरगोश दोबारा प्रेग्नेंट नहीं होती या तुरंत प्रेग्नेंट नहीं हो पाती, जिससे उसकी सेहत ठीक रहती है। जब बच्चों को अलग कर लें तब आप मीटिंग करवा सकते हैं। किसी और जानकारी के लिए आप कमेंट कर सकते हैं।